नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका Good Morning India की खबरों में। उत्तराखंड के उच्च हिमालयी क्षेत्र में स्थित विश्व प्रसिद्ध केदारनाथ मंदिर के कपाट छह महीने के शीतकालीन अवकाश के बाद आज सुबह पाँच बजे खोल दिए गए हैं। मंदिर को 11 क्विंटल फूलों से सजाया गया है। पिछले साल की तरह इस बार भी कोरोना वायरस के प्रकोप की वजह से इस दौरान श्रद्धालु उपस्थित नहीं रह पाए। बता दें कि कल यानी मंगलवार 18 मई को चमोली में स्थित भगवान बद्रीनाथ के कपाट भी सुबह सवा चार बजे ब्रह्म मुहूर्त में खुल जाएंगे। कोविड के कारण यहाँ भी श्रद्धालुओं को आने की अनुमति नहीं होगी। कोविड के संबंध में उत्तराखंड सरकार द्वारा जारी एसओपी के अनुसार विधि विधान और पूजा अर्चना के साथ केदारनाथ और बद्रीनाथ के कपाट खोले जाने के दौरान वहां तीर्थ पुरोहितों, देवस्थानम प्रबंधन बोर्ड के पदाधिकारियों और प्रशासनिक अधिकारियों समेत केवल 25 लोग ही उपस्थित रहेंगे। यमुनोत्री के कपाट और शनिवार 15 मई को गंगोत्री के कपाट खोले जाने के दौरान भी यही व्यवस्था लागू की गई थी। उत्तराखंड के गढ़वाल हिमालय में चारों धाम के नाम से मशहूर बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री या यमुनोत्री के कपाट हर साल छह माह के शीतकालीन अवकाश के बाद अप्रैल मई में श्रद्धालुओं के लिए खोले जाते हैं। गढ़वाल की अर्थव्यवस्था की रीढ़ मानी जाने वाली चारधाम यात्रा पर भी कोविड का साया पड़ा है। पिछले साल नियत समय से देर से शुरू हुई चारधाम यात्रा को इस बार भी कोविड मामलों में उछाल आने के चलते फिलहाल स्थगित कर दिया गया। मौसम विभाग ने मुंबई में ताउते चक्रवात के चलते ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। विभाग के अनुसार ताउते चक्रवात मुंबई में भारी बारिश समेत तेज हवा लेकर आ सकता है। वहीं ताउते चक्रवात का असर मुंबई पर होने की संभावना को देखते हुए शहर भर में आज कोविड 19 वैक्सीनेशन की प्रक्रिया को रद्द कर दिया गया। बीएमसी ने जानकारी देते हुए बताया कि सोमवार यानी कि आज ताउते चक्रवात मुंबई में अपना असर दिखा सकता है, जिसके चलते आज वैक्सीनेशन की प्रक्रिया को रद्द किया जा रहा है। बीएमसी ने मौसम विभाग की चेतावनी के बाद 15 मई और 16 मई को शहर भर में होने वाली टीकाकरण की प्रक्रिया को रोकने का निर्णय लिया। नगर निकाय के प्रमुख इकबाल सिंह चहल ने कहा है कि वैक्सीनेशन की प्रक्रिया को मंगलवार को वापस से शुरू किया जाएगा। आपको बता दें कि मौसम विभाग के मुताबिक ताउते कर्नाटक और गोवा के तटीय इलाकों में रविवार को तबाही मचाने के बाद चक्रवात ताउते उत्तर में गुजरात की ओर बढ़ रहा है। तूफान आज मुंबई गुजरात के तटों से टकराएगा। अरब सागर से उठा चक्रवाती तूफान 18 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से मुंबई की ओर बढ़ रहा है। ताउते तूफान अभी मुंबई से करीब 200 किलोमीटर और गुजरात से 400 किलोमीटर दूर है। आपको बता दें, इससे पहले ताउते केरल, कर्नाटक और गोवा के तटीय इलाकों में रविवार को भयंकर तबाही मचा चुका है। चक्रवात के चलते तटीय इलाकों में तेज हवाओं के साथ ही भारी बारिश हुई और समुद्र में ऊंची लहरें उठी। चक्रवात के कारण हुई घटनाओं की चपेट में आकर अब तक छह से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है।
देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर को फैलने से रोकने के लिए राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली, उत्तर प्रदेश और हरियाणा समेत कई राज्यों में लॉकडाउन बढ़ा दिया गया। हालाँकि कई राज्यों में कोरोना वायरस परिस्थितियों में सुधार के संकेत मिले हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि देश में कोरोना वायरस के उपचाराधीन मरीजों की संख्या घटकर छत्तीस लाख रह गई है और संक्रमण दर भी सोलह दशमलव नौ आठ प्रतिशत हो गया है। देश के किन किन राज्यों में कब तक लॉकडाउन रहेगा ये भी हम आपको बता रहे हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए राष्ट्रीय राजधानी में लागू लॉकडाउन की अवधि एक सप्ताह के लिए और बढ़ा दी है और कहा है कि संक्रमण से निपटने में अभी तक मिली सफलता पर अभी ढील देकर पानी नहीं फेरा जा सकता। केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली पिछले कुछ दिनों में कोरोना वायरस से उबरने के अच्छे स्तर पर पहुंच गई है। हरियाणा सरकार ने राज्य में कोरोना वायरस के प्रसार की रोकथाम के लिए लॉकडाउन को 24 मई तक बढ़ाने की रविवार को घोषणा की। राज्य में पहले से लागू लॉकडाउन को 17 मई से अगले एक सप्ताह के लिए बढ़ा दिया गया है। पश्चिम बंगाल में 15 दिवसीय लॉकडाउन लागू होने के कारण राज्य में सड़कें सुनसान रही और केवल आवश्यक सामान ले जाने वाले वाहन सड़कों पर दिखे। बसें और अन्य यात्री वाहन सड़कों से नदारद रहे और अनावश्यक वस्तुओं की दुकानें बंद रही। किराने की दुकानों के बाहर और स्थानीय बाजारों में लोगों को जरूर मछलियां खरीदते हुए और कुछ जरूरी सामान खरीदते हुए देखा गया। राज्य में लॉकडाउन के दौरान तीन घंटे आवश्यक वस्तुओं की बिक्री की अनुमति दी गई है। तो फिलहाल खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए न्यूज़ world india.